हेलो व्यूअर्स, मेरा नाम सोनी सराठे, मध्य प्रदेश पुलिस आवास एवं अधोसंरचना विकास निगम भोपाल। मैं सहायक यंत्री के पद पर पदस्थ हूँ। आज हम जो टेस्ट करने वाले हैं उसका नाम है silt content of sand by volume method. इस टेस्ट को कैसे किया जाता है, इसकी सैम्पलिंग कैसे की जाती है और इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए कौन-कौन से इक्विपमेंट लगते हैं, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। सैंड का यूज़ करने से पहले सैंड में सिल्ट का परसेंटेज पता होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर सिल्ट का परसेंटेज आठ परसेंट से ज़्यादा होता है तो ये हमारे कंक्रीट की वर्केबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी और स्ट्रेंथ को इफ़ेक्ट करता है। इसमें कौन-कौन से इक्विपमेंट यूज़ करते हैं ये हम आपको बताएंगे। सबसे पहले as per I S code two three eight six part two में अनुसार मेजरिंग सिलेंडर होना चाहिए, टू फिफ्टी एम एल का होना चाहिए और ड्रिंकिंग वाटर होना चाहिए, सैंड होना चाहिए और सॉल्ट होना चाहिए। इसका प्रोसीजर देखेंगे। सबसे पहले हम, अ, अपनी साइट पे सैम्पलिंग लेंगे। सैम्पलिंग कैसे लेंगे? सैम्पलिंग लेने के लिए हमें साइट पे डंप हुए सैंड को फाइव डिफरेंट प्लेसेस से हमें सैंपल कलेक्ट करना है। सैंपल कलेक्ट करके हमने सैंड ले ली है। सैंड लेने के बाद सबसे पहले हम एक परसेंट सॉल्ट मिलाकर हंड्रेड एम एल का सॉल्यूशन बनाएंगे वाटर एंड सॉल्ट से, जो कि मैंने बना लिया है। इसके बाद हम इसमें फिफ्टी एम एल अपने मेजरिंग सिलेंडर में ऐड करेंगे। अप टू फिफ्टी एम एल हमने अपना सॉल्यूशन सॉल्ट और वाटर का इसमें मार्क कर लिया है। इसके बाद हम हंड्रेड एम एल मार्क तक सैंड ऐड करेंगे। हमने हंड्रेड एम एल मार्क तक सैंड ऐड कर लिया है। इसके बाद हम फिफ्टी एम एल अपना सॉल्यूशन सॉल्ट और वाटर का ऐड करेंगे। अब हमारा फिफ्टी एम एल और ऐड हो चुका है। अब हमारा जो रीच पॉइंट है अनटिल वन फिफ्टी एम एल हो गया है। इसे हम शेक करेंगे, अपने पाम से ऊपर दबा के इसको क्लोज करके इसको शेक करेंगे अपवर्ड डाउनवर्ड्स। इसके बाद हम इसको फ्लैट सरफेस पे तीन से चार घंटे के लिए रख देंगे। अब हमारे तीन से चार घंटे हो चुके हैं। अब हम रीडिंग को ऑब्जर्वेशन टेबल में नोट करेंगे। इसमें दिख रहा है कि हमारा जो सिल्ट है वो अपर पोर्शन में दिखाई दे रहा है, जो कि चार एम एल है और हमारा वॉल्यूम ऑफ सैंड है वो 84 एम एल आ चुका है। अब हम इसको ऑब्जर्वेशन टेबल पे नोट करेंगे। ऑब्जर्वेशन शीट में सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ सैंपल वी वन हम नोट कर लेंगे, जो कि लिखा हुआ है 84 M L. Volume of silt हमारा आया है 4 एम एल, जो हमने नोट कर लिया है। सिल्ट कंटेंट का फॉर्मूला होता है V two upon V one into hundred. ये हमारा परसेंटेज ऑफ सिल्ट निकल आएगा। जो परसेंटेज ऑफ सिल्ट है वो हमारा आ रहा है 4.76%। ऐसे ही हमने दो सैंपल और रेडी करके रखे थे जिसका हमने टेस्ट कर लिया है। इन तीनों का जो एवरेज है वो हमने निकाल लिया है। इसका जो हमारा एवरेज परसेंटेज आ रहा है वो है 4.78%, जो कि हमारा परमिसिबल 8% से कम है। तो ये हमारी सैंड यूज़ करने लायक है। Thank you.